जादुल्ग का नाम, एक समय की बात है कि एक राजा के राज्य में एक गरीब आदमी रहता था उसकी अपनी एक छोचक्की थी, किसी तरह आटा पीस कर वो अपना काम चलाता था उसके एक लणकी थी, वो बहुत ही सुन्दर थी, ये लणकी जितनी सुन्दर थी, उतनी ही समझदार और होशियार वी थी वोल काम काज में अपने पिता का हाथ बढ़ जाती थी, चक्की वाले को उससे बड़ी मदद मिलती थी वो रात दिन अपनी लणकी के गुन गाया करता था, कोई भी मिलता था तो वो उससे अपनी बेटी की तारिफ किये बिना नहीं रहता था एक दिन ऐसा हा की चक्की वाले को किसी काम से महल में जाना पड़ा जब वो अपना काम खत्म करके महल से लौट रहा था तो अचानक इधर से राजा आ निकला राजा चक्की वाले को जानता था, उसने वैसे ही उससे पूछ लिया, कहो भाए, क्या हाल है आजकल तुम्हारा काम कैसे चल रहा है चक्की वाले ने आदर से रुख कर कहा, सरकान, सब आपकी क्रिपा है किसी तरह गुजर हो रही है वैसे मुझे किसी बात की फिक्र नहीं है मेरी बेटी सारा काम संभाल लेती है राजा बोला, अच्छा, तब तो बड़ी खुशी की बात है इस पर चक्की वाला राजा के सामने जरा डीम मार्दे है बोला जी हाँ, ऐसी लड़की आपने देखी नहीं होगी कम से कम इस शहर में तो ऐसी समझदार लड़की कहीं नहीं मिलेगी बढ़ी होशियार है, उसे कई तरह के काम आते हैं राजा बोला, अच्छा, उसे कौन-कौन से काम आते हैं चतकी वाला बोला, अरे हजूर, यह पुछे कि उसे कौन सा काम नहीं आता तब देखिए ना, आपके महल के गोदामों में यह जो रुई रखी हुई है मेरी बेटी चाहे तो इसे कात कर सोना बना सकती है राजा ने आश्चर्य से कहा, अच्छा, ऐसी बात है तब तो तुम ऐसा करना, जरा उसको जल्दी ही हमारे महल में भीज देना मैं देखना चाहता, कि वो रुई को कात कर सोना कैसे बनाती है राजा सोने का बहुत शौकीन था उसे रात दिन सोना बटोरने की फिक्ल रहती थी वो मनी मन बड़ा खुश हुआ कि चलो इस तरह सारी रुई सोने में बदल जाएगी जब राजा चला गया तो चतकी वाली को अपनी गल्ती मालूम हुई वो पच्चताने लगा कि मैंने राजा के सामने इस तरह वड़ा चधा कर बाती क्यों की लेकिन अब क्या हो सकता था वो राजा को यह नहीं कह सकता था कि उसने जूट बोला था वो चुप चाप घर पमचा घर जाकर उसने अपनी लणकी से कहा बेटी, तुम्हारी हुश्यारी और समझदारी की खबर राजा तक पहुँच चुकी है वे तुमसे मिलना चाहते हैं जल्दी तयारी हो जाओ तुम्हें इसी समय मेरे साथ महल में चलना है यह सुनकर लड़की बड़ी खुश हुई थोड़ी देर में वह सचधच का महल में जाने के लिए तैयार हो गई चच्की वाला अपनी लड़की को लेकर राजा के पास पमचा राजा फॉरन लड़की को उस बड़े से गोदाम में ले गया जहां रूई भरी रूई थी राजा ने लड़की के लिए एक चर्खा मनगवा दिया और कहा लो ये चर्खा है यहां बैठो इससे रूई कातकर मेरे लिए सोना बना डालो तुम्हारे पिता ने मुझे बताया है कि तुम रूई को कातकर सोना बना सकती हो मैं कल सुबह आकर देखूंगा कि तुमने क्या काम पिया है अगर तुमने सोना नहीं बनाया तो मैं तुम्हारी गर्दन कटवा दूँगा ये कहकर राजा वापस महल में लोट गया बेचारी नणकी उसकी तो समझ में ही नहीं आया कि क्या हो गया वो तो बड़ी खुशी खुशी अपने पिता के साथ महल में आय थी उसने सोचा था कि राजा जी उसकी तारीफ करेंगे और उसे इनाम देंगे यहां तो बात ही उल्टी हो गई उसने कभी सपने में भी नहीं सूना था कि रूई को कात कर सोना बनाया जा सकता है और अब राजा ने उसको ऐसा ही करने का हुक्म दिया था वो फूट फूट कर रोने लगी और अपनी तकदीर को कोसने लगी दीरे दीरे शाम हो गई लड़की हाथों से अपना मूँ छिपाए रोती रही आसों से जमीन गीली हो गई उस बड़े से गोदाम में वो अकेली बैठी रो रही थी वहाँ उसे मनाने वाला कोई नहीं था पचानत थोड़ी देर बाद गोदाम का दरवाजा कुछ चरम राया लणकी ने आवाज सुनकर सेर उठाया तो देखा कि एक दुबला पतला नाजा और बहुत भद्दा सा बूरा नंगणाता हुआ उसकी ओरा रहा है लणकी ने समझा कि राजा का कोई बूरा नौकर है और उसे रोते हुए देखकर उसे मनाने के लिए यहां आ गया है बूरे ने पासा कर कहा बेटी तुम क्यों रो रही हो इस तरह रो रोकर तो तुम अपनी आँखेडी फोर योगी मुझे बताओ क्या बात है मैं तुम्हारी मदद करूंगा लणकी से सकते हुए बूली बापा क्या बताम मेरी तो तकदीर ही फोट गए राजा ने कहा है कि मैं इस सारी रूई को कात कर इसका सोना बना दू अगर कल सुबर तक मैंने यलकाम खत्म नहीं किया तो वो मेरा सिर्कटवा देगा मेरी समझ में नगनी आ रहा है कि मैं कैसे यलकाम करूं उद्धरन छिण बूरे ने मुस्कराते हुए कहा तो तुम घबराती क्यों हो मैंने कहा ना कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा अब बताओ मैं अगर तुम्हारा काम कर दू तो तुम मुझे क्या दोगी लणकी बोली अगर तुम मेरे लिए यह काम कर दो तो मैं तुम्हे अपना यह सोने का हार दे दूगी पुल नाटा भूधा राजी रू गया और चर्खे के पास बैठकर रूई कातने लगा भन भन की आवाज होने लगी और उसकी उंगलियों में से चमचमाते बुए सोने के धागे मिकलने लगे देखती ही देखते वहाँ सोने के धागों का धेर लग गया सवेरा होने से पहले ही बूरा सारी रूई कात चुका था फिर वो अपना इनाम लेकर वहाँ से चुपचाप चला गया जब सवेरा हुआ तो राजा वहाँ आप अपुचा गोदाम में पैर रखते ही राजा की आँखिया अश्चर्य से फटी रह गई उसने देखा कि लड़की ने सारी रूई कात डाली है और वहाँ सोने के धागों का धेर लगा है राजा को अपनी आँखों पर विश्वास नहीं वो रहा था उसने देखा तो सच्छमच सोने के धागे थे राजा बड़ा खुश हुआ लेकिन साथ ही उसके मन में लालच हो आया वो लड़की को रूई के दूसरे गोदा में ले गया और वहाँ उसे बंद करते हुई बोला तुम यहाँ बैठो तुम्हारे खाले पीने के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़